जय माँ मरी आप सभी को, मरी माँ सदा सहाय। जैसा कि आप सबको ज्ञात है कि आगामी नवरात्र, शारदीय नवरात्र जो है अक्टूबर से चालू होने वाले हैं, उसके लिए मैंने 20 दुर्लभ शाबर मंत्र साधनाएँ डाली हुई हैं। उसके अलावा जो मैं आज साधना देने वाला हूँ वो है तांत्रोत्तर बीज मंत्र की गुप्त दुर्गा सप्तशती। दुर्गा सप्तशती नॉर्मली आपको किसी भी बुक स्टोर में, धार्मिक ग्रंथों की किताबों के स्टोर में मिल जाती है, परंतु जो गुप्त दुर्गा सप्तशती है वो ना आपको नेट पर मिलेगी, ना ही आपको स्टोर पर मिलेगी। इस कारण से ये गुप्त तांत्रोत्तर बीज मंत्र की दुर्गा सप्तशती होती है। इसमें टोटल 16 पेज होते हैं। ठीक, सबसे पहले जो आता है, आप पेजेस के नाम सुनिए और आपको उससे बहुत ज्ञान मिलेगा। शिव जी के अष्ट रूप के पहले नाम होते हैं, फिर शिव जी के जो अष्ट भैरव स्वरूप है उनके नाम होते हैं, फिर उसके बाद आता है सिद्ध कुंजिका स्त्रोतम, उसके बाद आता है माता दुर्गा का रक्षा मंत्र, जिससे माँ दुर्गा सबकी रक्षा करती हैं। उसके बाद आएगा आपका माँ दुर्गा का मृत संजीवनी मंत्र। उसके बाद चालू होगा आपका प्रथम चरित्र, मतलब पहला पाठ, ठीक, अध्याय वन, ठीक। उसके बाद दूसरा पाठ, तीसरा पाठ, उसके बाद चौथा पाठ, ऐसे करते करते आपके पूरे पाठ कंप्लीट होंगे, जो कि 16 पाठ की दुर्गा सप्तशती गुप्त है। जब आपके सोलहवें पाठ कंप्लीट होंगे, उसके बाद फिर से मृत संजीवनी मंत्र और दुर्गा माता का जो द्वादशित नाम होता है, नामावली होती है, वो आपको करना होगा और फिर इसका समापन करना होगा पाठ का। प्रतिदिन आप नवरात्र में एक पाठ करेंगे। अब आते हैं साधना की विधि विधान क्या है। साधना की विधि विधान ये रहेगी, सर्वप्रथम नवरात्रि के पहले दिन उपवास रखना है आपको। उपवास रखने के तत्पश्चात आपको करना क्या है, एक बाजोट पर माता दुर्गा का चित्र लाल कपड़े में विधिवत स्थापित कर लेना है। ठीक, याद रखें ये जो साधना रहेगी गुप्त दुर्गा सप्तशती की, ये पूर्णतः सात्विक है, इसमें कोई भी मांस मटन मदिरा का भोग नहीं लगेगा। ठीक, उसके बाद आप जब विधिवत स्थापित कर लेंगे माता दुर्गा का चित्र बाजोट के ऊपर लाल कपड़ा बिछा करके, उसके बाद आपको करना क्या है, नौ पान के पत्ते लेने हैं। नौ पान के पत्ते में हल्दी, चावल, अक्षत, कुमकुम, ये सारी चीज़ आपको लगेगी और प्रतिदिन आपको एक फल चढ़ाना है। याद रहे कि आपको जो फल चढ़ाएंगे वो रिपीट ना हो। जैसे कि आज आपने एप्पल चढ़ाया तो कल एप्पल नहीं चढ़ाएंगे, कल केले चढ़ा सकते हैं, संतरे चढ़ा चढ़ा सकते हैं, तो वो फल जो है फल रिपीट नहीं होगा।
उसके बाद आपको एक नारियल लेना है। नारियल में सात मौली धागे की गिठान बांध करके एक लोटा गंगा जल लेना है। उसके अंदर एक सिक्का, हल्दी की गांठ, सुपारी और नौ आम के पत्ते बैठा करके उसमें स्वास्तिक बना करके आपको उसमें कलश स्थापना करनी है। कलश स्थापना करने के तत्पश्चात आपको तीन भोजपत्र लगेंगे, जो आपको यंत्र दिया जाएगा। पहला शिव यंत्र दिया जाएगा, उसको केसर की स्याही से बनाना है। दूसरा आपको माता दुर्गा का यंत्र दिया जाएगा, उसको भी केसर की स्याही से बनाना है। और तीसरा भैरव यंत्र बताया जाएगा, जो कि आपको केसर की स्याही से बनाना है। तीनों यंत्रों को रख करके उसके बाद पूरे आप जो पान के पत्ते लाए हैं उसको बिछा करके आपको तीन दीपक जलाना है। पहला ईशान मुखी रहेगा, जो कि रहेगा शिव जी के लिए, सरसों का तेल लगेगा। दूसरा जो रहेगा माता दुर्गा के लिए पूर्व मुखी दीपक लगेगा और तीसरा चार मुखी दीपक रहेगा जो भैरव जी के लिए लगेगा। दीपक लगाने के बाद आप लाल आसन, लाल कपड़े और रुद्राक्ष की माला लेकर के बैठ जाएंगे। हाथ में जल लेकर के संकल्प करेंगे कि हे भगवती, हे आदिशक्ति, मेरा नाम, मेरा गोत्र, मेरे माता का नाम, पिता का नाम, एड्रेस ये है। मैं आपके सप्तशती, गुप्त दुर्गा सप्तशती का पाठ प्रतिदिन एक बार करूंगा और मेरी अमुक अमुक मनोकामना पूर्ण करे, मेरे ऊपर सदैव ही कृपा दृष्टि बनाकर रखे और कृपया कर इस साधना को सफल बनाए। उसके बाद आप जल को छोड़ देंगे ज़मीन पर। उसके बाद आपको एक बार एक माला गणेश मंत्र करना है, ठीक। उसके पहले आप पढ़ेंगे वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा, ठीक। और एक माला आपको गणेश मंत्र कर लेनी है। उसके बाद आपको पूरे पाठ कंप्लीट करने हैं, सोलह के सोलह जो मैंने पहले भी बता चुके हैं। और सोलह के सोलह पाठ कंप्लीट करने के तत्पश्चात थोड़ी सी आम की लकड़ी लेकर के ग्यारह बार माता दुर्गा के नाम से आपको आहुति देनी है घी की और हवन सामग्री की प्रतिदिन। उसके बाद जो आपका फल चढ़ाया हुआ है थोड़ा सा तोड़ के काट करके आप किस में डाल देंगे, हवन कुंड में। ये आपकी हो गई साधना एक दिन की कंप्लीट। फिर दूसरे दिन फिर यही करेंगे, फल रिपीट नहीं होना चाहिए, केला ले लेंगे, ये सारी चीज़ें ले सकते हैं। उसके बाद फिर तीसरे दिन यही करेंगे, चौथे पांचवें दिन नवमी के दिन तक यही चलेगा। उसके बाद दशहरे के दिन, जो दसवां दिन रहता है, दशहरा कहलाता है नवरात्र का, तो उसमें आपको हवन करना है। दसवें दिन आप जब पूरा एक पाठ कर लेंगे, उसके बाद माता दुर्गा के जो 108 नामावली आपको दी जाएगी उस पर आप हवन करेंगे और भगवती को भोग प्रसाद लगाएंगे, मीठा हलवा और पुड़ियों का भोग लगा करके, पानी दे करके, आचमन करके आप उनसे जो भी आपकी मनोकामना है वो आप पूर्ण कर सकते हैं। ये जो साधना होगी, साधना में आपको ब्रह्मचार का पालन करना होगा।
मांस, मटन, मीट, दारू, सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, पान, तम्बाकू, इन सब चीज़ से परहेज करना होगा। नौ के नौ दिन आप अपने बाल नहीं काटेंगे, ठीक, नाखून नहीं काटेंगे, सर के बाल नहीं काटेंगे, बियर्ड वगैरह नहीं बनवाएंगे, पूर्णतः सात्विक रहेंगे। और जिस स्थान पर अगर आप साधना कर रहे हैं और उस स्थान पर सो सकें तो अति उत्तम है। भगवती आपको अति शीघ्र ही बहुत अच्छी कृपा प्रदान करेगी। अब आते हैं कि आपको एक दुर्गा सप्तशती कैसे मिल सकती है। Twenty eight of September last date है। आप लास्ट डेट मतलब ये रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए और आपको दक्षिणा देने के तत्पश्चात इकतालीस सौ रुपये ये दुर्गा सप्तशती पार्सल कर दी जाएगी स्पीड कोरियर से, ताकि आप इसको पढ़ सकें। क्या होता है, फ़ोन में अगर फ़ोटो खींच के भेजते हैं, कई बार फ़ोटो ब्लर आती है, ये सारी चीज़ें परेशानी होती है। इस कारण से ये सोचा गया है कि गुप्त दुर्गा सप्तशती के जो फ़ोटो कॉपीज़ हैं वो आपको पार्सल करी जाएगी और ये पूर्णतः सात्विक तरीके से की जाएगी। आप टीका भी करेंगे तो भी पूरा पूर्णतः सात्विक तरीके से करेंगे, कोई भी तामसिक तरीका नहीं अपनाएंगे, क्योंकि ये गुप्त दुर्गा सप्तशती है, अति ही तीक्ष्ण गति से चलती है, तेज़ी से चलती है और बहुत ही जल्दी काम बनाती है आपके। तो अगर आपको ये गुप्त दुर्गा सप्तशती चाहिए हो बुक पूरी, तो आप ले सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर डला हुआ है, सारी चीज़ें ले करके आप गुप्त दुर्गा सप्तशती की पाठ कर सकते हैं, जिससे आपको अति आवश्यक जो भी आपके कार्य रुके हुए पूर्णतः लाभ अर्जित होगा। तो आप गुप्त दुर्गा सप्तशती ऑर्डर कर सकते हैं। लास्ट डेट याद रखें ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर, क्योंकि उसके बाद नवरात्रि लग जाएगी। तो ये है कि दो से चार दिन के अंदर स्पीड पोस्ट पहुंच जाता है, फिर स्पीड पोस्ट नहीं पहुंच पाएगा। तो आशा करूंगा आपको जानकारी पसंद आई होगी। जय माँ मरी।